और फाइनली बच्चों, आप लोगों को जो बहुत दिनों से इंतजार था कि ऑफिशियली कुछ मिले, तो आज आपको ऑफिशियली मिल चुका है कि आपका 12 नवंबर से एग्ज़ाम है और तीन फेज़ में होगा। उस फेज़ से आपको कोई मतलब नहीं है, आपका किसी भी फेज़ में पड़ सकता है। अर्थात 12 नवंबर से 1 दिसंबर तक आपके एग्ज़ाम चलेंगे और आपका किसी भी दिन पड़ सकता है, तीनों शिफ्टों में से कोई सी शिफ्ट हो सकती है। बेटा आपको होपफुली कल या परसों में आपके अपने एग्जामिनेशन सेंटर्स क्लियर हो जाएंगे, यानी सेंटर्स नहीं तो आपको आ, किस डिस्ट्रिक्ट में आपको एग्ज़ाम देना है ये क्लियर हो जाएगा। मात्र तेरह ही डिस्ट्रिक्ट्स में एग्ज़ाम बनाया गया है, क्योंकि ऑनलाइन सुविधाएं जो हमारे यूपी के पूर्व में डिस्ट्रिक्ट हैं उनमें बहुत कम मिलती हैं कि भाई लैब हो इतनी इस लायक कि यूपी का एग्ज़ाम कराया जा सके, इसलिए ये इतने लंबे चलेंगे भी एग्ज़ाम्स। तो Normalization का भी एक बड़ा रोल प्ले हो सकता है इसमें। तो इसलिए बच्चों Normalization किसी को घाटा करने के लिए जन्मजात पैदा नहीं हुआ है वो, तो इसलिए Normalization से आपको बहुत ज़्यादा नहीं घबराना है, लेकिन Normalization परेशान करेगा नो डाउट, ठीक है। लेकिन आप होपफुली अपने आप को पॉजिटिव रखिए। Normalization आपको फ़ायदा भी कर सकता है, नुकसान भी कर सकता है। नुकसान किसी को नहीं करता, फ़ायदा किसी को नहीं करता। जिसका मुश्किल पेपर आया उसको थोड़ा बहुत फ़ायदा हो जाता है, जिसका आसान आया उसको थोड़ा बहुत नुकसान भी देखने को मिलता है, ठीक है बच्चों। नेगेटिव मार्किंग है नहीं, ये सब आप क्लियर हैं, क्लियर कट हैं। और आपसे बार बार कह रहा हूं, Normalization के लिए ये सोच के ना जाएं कि मैं कम अटेम्प्ट करके आऊं या मैं अपनी सटीकता ज्यादा दिखाऊं। बेटा ऐसा पैट में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिला है, आपने अभी देखा था, ठीक है। आप पूरे के पूरे ही टच करके आना यूपीएसआई एग्जाम में, ये ना कि भाई हम ये करेंगे तो हमारा इतना नुकसान हो जाएगा, कभी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बेटा Normalization का फर्क बस इतना बता दूं आपको कि जो क्वेश्चन बहुत मुश्किल है अगर उसको करके आते हो तो फायदा होता है, जिसको सब नहीं कर रहे। मुश्किल कौन सा होता है? जिसको कॉमन बच्चा नहीं कर पाता, जिसको कुछ इक्का दुक्का ही बच्चे कर पाते हैं। मान के चलिए पॉइंट वन परसेंट बच्चों ने वो जवाब दिया, अगर आपने वो जवाब दिया है तो सीधी सी बात है Normalization में फायदा होगा। और जो क्वेश्चन बहुत आसान है, बहुत आसान, अगर वो आपने गलत कर दिया तो सीधी सी बात है आप नुकसान में जाओगे। मतलब वो वो तो गलत बिल्कुल नहीं करना है जो आसान है, ठीक है। तो बेसिकली यही Normalization है। चलिए।